हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? First of all coding with Sagar में आपका स्वागत है एंड हम आपके लिए एक स्पेशल 21 डेज़ का चैलेंज लेके आए हैं, जहाँ पे मैं आपको हर 21 दिन कुछ ना कुछ Python के रिलेटेड आपको टॉपिक्स में बताता रहूँगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये शुरू करने से पहले जो लोगों ने मेरी ये वीडियोस नहीं देखी, आप डे वन से स्टार्ट करिए। डे वन जो इसकी प्रीवियस वीडियो है, आज हमारा डे टू है बेसिकली, एंड डे वन जो प्रीवियस वीडियो है मैंने आपको टाइप कास्टिंग के बारे में बताया। तो बेसिकली जिसको भी टाइप कास्टिंग या टाइप कन्वर्जन में इशू आता है वो वीडियो आप देख सकते हो। एंड जो भी आपके डाउट होते हैं टाइप कन्वर्जन, टाइप कास्टिंग या वीडियो में किसी भी रिलेटेड का डाउट हो, आप कमेंट्स में लिखो, हम आपका डाउट सॉल्व करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आज का टॉपिक है operators. स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने ऑब्वियसली यूट्यूब का टाइटल देख लिया और देख लिया होगा, operators in Python. तो फर्स्ट ऑफ ऑल समझाता हूँ कि operators Python में होते क्या है। ये सिर्फ Python में नहीं, बहुत सारी लैंग्वेजेस में है। आप अगर जावास्क्रिप्ट में जाओ, सी या सी प्लस प्लस की कोई जो बैकग्राउंड से आ रहा है, उन्होंने सुना होगा operators. तो सिंपल लेमैन टर्म्स में बताऊँ, एकदम सिंपल शब्द में, ये operators क्या है। सिंपल चीज़ है कि operators are used to perform operations on variable and value. Simple सी बात है कि अगर आप कोई वेरिएबल्स में दो या तीन वेरिएबल में कुछ एडिशन करना चाहते हो, कुछ सेपरेट करना चाहते हो या कुछ भी, या वैल्यूज़ के बीच में, वैल्यूज़ मतलब क्या, टू थ्री फोर या कुछ भी हो, दुनियादारी की कोई भी चीज़ हो, आप उन दो वेरिएबल्स या वैल्यू के बीच में कुछ भी करना चाहते हो, वो बेसिकली जो कुछ भी होता है ना, उनको हम operators कहते हैं। तो आज डे टू है। डे टू में मैं आपको सिखाऊंगा arithmetic एंड assignment operators. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आते हैं कि पहले कितने टाइप्स होते हैं। इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है। टोटल आप देख सकते हो सात टाइप है: arithmetic, assignment, comparison, logical, identity, membership, bitwise. इतना घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें, साथ के साथ को याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। बस इतना याद रखना कि जो मैं आपको पढ़ाऊँगा, जो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, उसको याद रखना कि arithmetic में होता क्या है या असाइनमेंट में क्या होता है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल चलते हैं आपके arithmetic operators and I think आपको क्लियरली विजिबल होने चाहिए ये स्क्रीन, ठीक है। इसको मैं थोड़ा और जूम आउट कर देता हूँ, सॉरी जूम इन कर देता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ चलते हैं arithmetic. Arithmetic नाम से ही आपको लग रहा है कुछ मैथ्स के रिलेटेड होगा, एंड सही गेस किया होगा, अगर मैथ्स के रिलेटेड है तो हम उसको arithmetic operators में गिनाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Arithmetic operators are used with numerical values to perform common mathematical operation. भाई अगर आपको मैथ्स की कुछ कैलकुलेशन करनी हो तो ना प्लस माइनस, तो जो प्लस और माइनस क्या है, operators, एंड वो किस में आते हैं, arithmetic operators, as simple as this. तो आप देख सकते हो इधर plus minus multiply and divide, जो कि चार बेसिक चीज़ है। आपको इतना आइडिया तो होना ही चाहिए, सब लोगों ने मैथ्स की, ऐसा तो कुछ है नहीं कि बिना कोई मैथ्स पढ़ के आया है, एंड बिना कोई मैथ्स के पढ़ के आया मेरे को नहीं लगता आप पास होंगे। सीधी सी बात है, मैथ्स आती है सबको। तो प्लस जो कि addition, minus subtraction, multiply and division.
इन चारों के बारे में फटाफट मैं पहले बताता हूँ कि कैसे यूज़ करना है। सिंपल है यार, x plus y, x minus y, x multiply by and x divide by y. इसको एक बार रन कर लेते हैं। मैं दो वेरिएबल ले लेता हूँ। मैं operators डॉट पी वाई एक मैंने फाइल बनाई है, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड इवन आपको फाइल बनानी है आप बना सकते हो एक कोई भी नाम की। मैंने तो operators डॉट पी वाई लिया है, जो आपको लगे इच्छा बना दो। तो खैर मैं दो वेरिएबल ले लेता हूँ, x is equal to ten ले लिया भाई, एंड वाई इक्वल टू मैंने फाइव ले लिया। एंड मेरे को different different arithmetic operator start करने हैं। मेरे को पता है जो मेन है चार, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, उसको मैं फटाफट कर लेता हूँ। एक है एक्स प्लस वाई, ये जो प्लस है इसको हम ऑपरेटर कहते हैं। एंड इसको मैं अगर कॉपी डाउन करूँ, एक शॉर्टकट आप लोगों के लिए बता देता हूँ। एक्स प्लस वाई आप जो भी करते हो, आप इसको क्या करोगे, कंट्रोल सी करोगे, कॉपी करोगे, एंटर मार के पेस्ट करोगे, राइट। एक शॉर्टकट है जो सिर्फ विजुअल स्टूडियो कोड का है, वो शॉर्टकट है आपका alter shift down arrow. Alter shift down arrow करूँगा, देखो चार बार आ गया। खैर ये तो शॉर्टकट था, इधर मैं माइनस कर देता हूँ, इधर मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, इधर मैं डिवाइड कर देता हूँ। इसको मैं सेव करके अगर मैं रन करता हूँ, सिंपल arithmetic है 15, 5, 50 एंड 2.0। 10 को 5 से डिवाइड करूँगा 2.0, as simple as that. Next चलते हैं जो आपके तीन ट्रिकी हो सकते हैं, जो नए लोग हैं उनके लिए कह रहा हूँ। पहला है परसेंटेज। परसेंटेज कंफ्यूज मत होना, ये परसेंटेज निकालने के लिए नहीं है, ये है modulus निकालने के लिए। modulus का मतलब है रिमाइंडर निकालने के लिए, ठीक है। इन चार को मैं कर देता हूँ अभी के लिए कमेंट। अगर मैं चलता हूँ, अगर मैं लिखता हूँ इधर प्रिंट एक्स modulus वाई, सीधी सी बात है, अगर मैं 10 को 5 से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर क्या आएगा, ज़ीरो आना चाहिए। तो वो जो modulus चीज़ है रिमाइंडर फाइंड करने के लिए काम आएगा। एंड आपका देखो आंसर आंसर ज़ीरो है। तो आपको कभी भी रिमाइंडर निकालना हो, modulus लगाओ, बात खत्म। मैं इधर अगर 14 लगा देता हूँ, 14 को अगर आप डिवाइड बाय 5 करो, मैं आंसर नहीं बोला, डेसिमल में मेरे को आंसर नहीं चाहिए, वो division होता है। अगर मैं रिमाइंडर निकालूँ तो मेरे को पता है 4 रिमाइंडर बचता है। इसको रन करके देख लो, ये रहा आपका 4। तो सिंपल ये रहा मेरा modulus, as simple as that. ये चलते हैं स्टार स्टार, सब लोगों ने पावर वाला किया हुआ है, टू रेस टू थ्री या रेस वाला, two raise to three, two raise to four, उसको भी ट्राई कर लेते हैं। मैं लिख रहा हूँ प्रिंट, अगर आपको लिखना है टू रेस टू सिक्स, तो आप लोग नॉर्मल मैथ्स में करते होंगे तो ऐसा कुछ uh, लगाते होंगे, right, two raise to six ऐसा कुछ करके। पर इधर आपको रेस करना है तो आपको स्टार स्टार लगाना पड़ेगा, दो बार star. And two raise to six सबको पता है सिक्सटी फोर होता है, इधर आप देख सकते हो। इधर मैं कमेंट में लिख देता हूँ इसका क्या मतलब होता है, टू रेस टू सिक्स। तो ये जो था मेरा एक्सपोनेंशियल या एक्सपोनेंट आप कह सकते हो। इधर चलते हैं आपका डिवाइड डिवाइड। यार सर ये डिवाइड तो मेरे को पता था, ये डिवाइड तो कर देते हैं, पर ये डिवाइड डिवाइड क्या हो गया, देखिए एक बार।
चलो फर्स्ट ऑफ ऑल जो डिवाइड डिवाइड है उसको हम कहते हैं फ्लोर डिवाइड या फ्लोर division. स्टार्ट करते हैं, कंफ्यूज मत हो, क्या है भाई ये डिवाइड डिवाइड क्यों है, एक डिवाइड संभल नहीं रहा था, दो डिवाइड कहाँ से आ गए। ये देख लो, मैं मैं ले लिख रहा हूँ एक्स डिवाइड बाय वाई, मैंने सिंपल डिवाइड किया है। अगर मैं रन करता हूँ मेरे को पता है इसका आंसर 2.8 है, 14 को 5 से डिवाइड करूँ आंसर 2.8 आता है। बट यही अगर मैं डिवाइड डिवाइड करूँ, हमेशा याद रखना डबल डिवाइड में आपका आंसर हमेशा इंटीजर में आएगा, हमेशा इंटीजर। इंटीजर मतलब कोई डेसिमल पॉइंट नहीं, या तो 2 या तो 3 या तो 4 या तो माइनस फाइव ऐसा कुछ आने वाला है। तो बेसिकली चलते हैं सर 2.8 का इंटीजर क्या हुआ, राउंड ऑफ करने मत बैठना, आपका मोस्ट प्रॉब्ली इसका आंसर आप लोग बोलोगे सर राउंड ऑफ करके इसका आंसर 3 आना चाहिए, पर 2.8 का लोअर इंटीजर, हमेशा लोअर इंटीजर पे जाओ, 2.8 से नीचे वाला इंटीजर क्या आता है 2, इसको मैं रन करूँगा तो देखो आपका आंसर आ रहा है 2। इसको मैं कमेंट कर रहा हूँ, एक बार खुद सोचो आप, अगर मैं लिख देता हूँ इधर 11 डिवाइड बाय 5, रन करते हैं, देखो इसका आंसर 2.2 आ रहा है। तो क्या वीडियो पॉज करके आप बता सकते हो अगर मैं x divide by divide by y करूँ तो आंसर क्या आएगा, 3 या 2? दो मिनट का पॉज लो, आप मेरे को सोच के एक बार देखो क्या लगता है। तो क्या है, इसको मैं रन करता हूँ, ऑब्वियसली पता है 2.2 का लोअर इंटीजर क्या होता है 2, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। तो ये याद रखना, floor division means answer will always come in integer, always in integer, हमेशा लोअर वैल्यू। इसका भी आप कुछ ट्राई कर सकते हो। अगर मैं लिखता हूँ 19 डिवाइड बाई 5, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ भाई डिवाइड डिवाइड, फिर देखते हैं डिवाइड का आंसर क्या आता है 3.8। गेस कर सकते हो अगर 3.8 का अगर मैं फ्लोर division करूँ x divide by divide by 5, तो 3.8 का lower integer that is 3। Run करके देख लो, as simple as that 3। तो इतने जो थे मैंने आपको जो सिखाए उनको बोलते हैं arithmetic operators. इनका आप कोई फ़ोटो लेना है फ़ोटो ले लो, या वीडियो पॉज करके नोट डाउन करना है नोट डाउन कर लो, क्योंकि अब जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ वो है Assignment Operators, ठीक है। इसको आप देख लो, वीडियो पॉज करके इसकी फ़ोटो लेनी है या खुद कोडिंग करनी है कर सकते हो। ये जो सारे थे मेरे arithmetic operators थे। नेक्स्ट चलते हैं आपके Assignment Operator। भाई अगर मैं आपको कुछ बोलूँ असाइन कर दो वैल्यू, असाइन, या असाइन का तो मतलब आप तो बोल रहे हो सर मैं तो मेरे को कब से आता था, इधर मैंने वैल्यू तो असाइन की है x is equal to 19, तो ये जो इक्वल टू है ना वो भी क्या है, एक ऑपरेटर ही तो है, as simple as that. Equal to क्या है, एक वैल्यू, एक वेरिएबल में हम वैल्यू असाइन कर रहे हैं, तो वैल्यू अगर आपको कुछ असाइन करनी हो, लिखा भी हुआ है assignment operators are use to assign values to variable, तो ये आपको पता नहीं था, इक्वल टू Assignment Operator में आता है और मैंने अभी आपको बता दिया। तो आई थिंक ये क्लियर होना चाहिए, इक्वल टू भी एक ऑपरेटर है which comes in assignment operators, okay.
खैर, इसको मैं यहाँ पे हटा दूँ। Assignment operators में चलूँगे सर, ये आपने ये देखो ये क्या लिख दिया है, ये क्या बनाया है, ये क्यों है, क्या है, सिंपल है, मेरे साथ चलो, धीरे धीरे चलो, देखते क्या होता है। Equal टू तो आपको पता है, equal टू करना मतलब वैल्यू असाइन करना, वो तो आपको पता है। फिर आप कहीं कहीं देखोगे x plus equal to five या x plus equal to five ऐसा कुछ देख रहे होंगे। कुछ कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। मैं देखो क्या कर रहा हूँ, मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ x, ठीक है, मैं इसको पहले कर देता हूँ प्रिंट x, ठीक है, इसको रन करता हूँ, कोई रॉकेट साइंस लगाई नहीं है, 19 आने वाला आंसर मेरे को भी पता है, आपको भी पता है, ठीक है, इतना तो मैंने कुछ हैवी कोडिंग की नहीं है। अगर अब मैं बोलूँ कि x के अंदर जो वैल्यू है, जो भी, अभी तो 19 है, अगर मैं बोलूँ उस वैल्यू को प्लस फाइव कर दो, तो आप लोग क्या करोगे, आप लिख दोगे x plus five, simple. But मैं x प्लस फाइव करके जब मैं वापस प्रिंट एक्स करूँगा तो देखो क्या आने वाला आंसर, वापस 19 आ रहा है। तो ये क्या, आपने तो x प्लस फाइव किया था तो प्लस फाइव क्यों नहीं हुई? सिंपल सी बात है, x प्लस फाइव अगर आप करते हो जो कि 24 आएगा, तो क्या आप वो 24 को वापस x में स्टोर कर रहे हो? 24 तो आया, बट क्या उसको x में वापस स्टोर कर रहे हो? नहीं ना। तो मैं क्या करूँगा, मैं लिखूंगा x is equal to x plus five, simple. इसको रन करके देखते हैं तो बोलेगा भाई x प्लस फाइव क्या है, 24, एंड वो वापस x में स्टोर हो जाएगा। एंड आप इधर देख सकते हो 24 आ चुका है। अगर आप कहीं पे ये देखो या फिर ये देखो x plus equal to five, दोनों का मतलब सेम है, कान खोल के सुन लो, ये देखो या ये देखो, एक ही बात है। इसको मैं रन करूँगा तभी भी आंसर आपका 24 ही आएगा। ओके, तो कहीं कहीं अगर आपकी कोडिंग में या कहीं किसी और डेवलपर ने अगर प्लस equal टू फाइव लिखा हो तो भाई कंफ्यूज मत हो जाना, ये क्या लिख दिया, ये कौन सी नई कोडिंग है। नॉर्मल ये Assignment Operators ही कहते हैं हम इनको। एंड आप इधर डिफरेंट डिफरेंट देख सकते हो, plus equal to, minus equal to, star equal to, star तो पता ही है मल्टीप्लाई वाला, divide equal to, modulus भी पता है, divide divide भी पता है, एक्सपोनेंट भी पता है। ट्राई करते हैं एक एक करके, एक एक नहीं, इसमें मैं थोड़ा उठाता हूँ, देखो क्या होता है। चलो x is equal to nineteen है, ओके, मैं इसको तो हटा ही देता हूँ, मैं लिख रहा हूँ x इधर चलो मैं थोड़ा ट्वेंटी ले लेता हूँ, इसी नंबर ले लेता हूँ, x ट्वेंटी है, मैं लिख रहा हूँ x multiply equal to two. तो वीडियो पॉज करके सोचो क्या इसका आंसर आना चाहिए। तो अगर सब लोगों ने गेस किया है फोर्टी तो वो एकदम ही सही है। <laughs> कंफ्यूज मत हो, वो एकदम सही है। फोर्टी आने वाले, सीधी सी बात है, x मल्टीप्लाई बाय टू को मैं क्या कह सकता हूँ, x is equal to x into two, simple. इसको रन करूंगा, वही तो होता है, x को मल्टीप्लाई बाय टू कर दे और x में डाल दे, और ट्वेंटी का मल्टीप्लाई बाय टू फोर्टी होता है। ओके, इसको मैं कर देता हूँ कमेंट। इसका सोच समझ के बाद में बताओ क्या आना चाहिए।
X percentage equal to three. Video pause कर लो एंड गेस करो क्या लगता है। अगर आप लोगों ने टू गेस किया होगा, परफेक्ट है। सर ये टू कहाँ से आया यार? सिंपल सी बात है यार, कमेंट में देखो x equal to x percentage two मतलब हुआ इसका, सॉरी एक्स परसेंटेज थ्री मतलब हुआ। एक्स परसेंटेज थ्री क्या होता है? अगर ट्वेंटी को मैं थ्री से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर क्या आएगा? टू आएगा, एंड वो टू किसमें स्टोर हो जाएगा? एक्स में। इसलिए आपका आंसर क्या आ रहा है? टू। इसको अगर मैं रन करता हूँ आप देख सकते हो ट्वेंटी एंड टू आ रहा है। मैं सब के सब नहीं करा रहा, जान पूछ के सिर्फ आप लोगों के लिए नहीं करा रहा मैं। रीज़न ये है, खुद एक बार ट्राई करो एंड अगर कुछ इशू लगे feel free to write anything in comment. Comment में आप डालो, सर मैंने ये ट्राई किया पर मेरा ये आंसर आ रहा है, क्यों ऐसा आंसर आ रहा है, ये क्यों नहीं आना चाहिए था, या एरर आ रही है, जो भी आपको लग रहा है कमेंट सेक्शन में डालो, क्योंकि मैं आपको स्पून फीडिंग नहीं करने वाला। सीधी सी बात है, बाकी लोग आप देखोगे यूट्यूब पे आपके लिए करके दे देंगे, वो आपको याद नहीं रहने वाला, ठीक है। तो एक बार ये सारे ट्राई करो, divide equal to, modulus equal to, floor division वाला, double divide by divide by equal to, ये सब आप ट्राई करो और मेरे को कमेंट्स में बताओ कुछ इशू आ रहा है या नहीं। एंड डे थ्री के लिए हम देखेंगे, आपको मैंने arithmetic असाइनमेंट बताया, नेक्स्ट में हम देखेंगे comparison and logical operators which would be in day three. ये डे टू था एंड आई होप कुछ अगर इशू आए, वापस मैं बोल चुका हूँ, कमेंट में feel free to comment, okay.